नमस्कार, Zee उत्तरप्रदेश उत्तराखंड देख रहे हैं आप। मैं हूं कुंदन जमयार। sengol पर सियासी धर्म युद्ध छिड़ा हुआ है। विपक्ष के नेता sengol के ऐतिहासिक महत्व और इसकी प्रमाणिकता पर ही सवाल उठा रहे हैं। जहां एक ओर कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने ट्वीट कर sengol की ऐतिहासिकता, प्रमाणिकता पर सवाल उठाया है, तो वहीं समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने बीजेपी पर तंज कसते हुए कहा है कि sengol सत्ता हस्तांतरण का प्रतीक है, यानी बीजेपी ने मान लिया है कि अब सत्ता सौंपने का समय आ गया है। इस बीच जी न्यूज को उस डॉक्यूमेंट की कॉपी मिली है जिससे sengol की असलियत सामने आ जाती है।
देश के गौरव का प्रतीक नया संसद भवन बनकर तैयार है। इसके उद्घाटन में बस कुछ ही घंटे का वक्त बचा है, मगर नई संसद के उद्घाटन से पहले सियासी घमासान थमने का नाम नहीं ले रहा है। पहले तो कांग्रेस को pm modi के हाथों उद्घाटन से ऐतराज था और अब संसद भवन में ऐतिहासिक sengol को स्थापित करने को लेकर संग्राम छिड़ गया है, या यूं कहें कि sengol को लेकर सियासी धर्म युद्ध की शुरुआत हो चुकी है। आखिर sengol क्या है और sengol से जुड़े विवाद की वजह क्या है, ये बताने से पहले जानना जरूरी है कि नए संसद भवन के उद्घाटन से ठीक पहले ये sengol अचानक से इतनी चर्चा में क्यों आ गया। दरअसल sengol नए संसद भवन में स्थापित किया जाएगा। इसे स्पीकर के आसन के पास लगाया जाएगा। sengol उन्नीस सौ सैंतालीस में सत्ता हस्तांतरण का प्रतीक है। इसे लॉर्ड माउंटबेटन ने पहले पीएम नेहरू को सौंपा था, जिसके बाद ये sengol इलाहाबाद के संग्रहालय में रखा हुआ था। उन्नीस सौ पचहत्तर में शंकराचार्य ने अपनी पुस्तक में भी इस sengol का जिक्र किया था। pm modi को डेढ़ साल पहले ही इस sengol की जानकारी मिली थी, जिसके बाद उन्होंने जांच के आदेश दिए और इसे देश के सामने लाने का फैसला किया। हालांकि sengol के चर्चा में आते ही कांग्रेस ने एक बार फिर बीजेपी और pm modi का विरोध शुरू कर दिया है। कांग्रेस के राज्यसभा सांसद जयराम रमेश ने पहले आरोप लगाया कि नए संसद भवन पर झूठे नैरेटिव गढ़े गए और फिर sengol को लेकर सरकार के दावे को भी फर्जी बता दिया। जयराम रमेश ने दो टूक शब्दों में कहा कि sengol सत्ता हस्तांतरण का प्रतीक नहीं है। एक और कांग्रेस ने sengol को लेकर केंद्र सरकार के दावे को फर्जी बताया, तो वहीं दूसरी ओर sengol की प्रामाणिकता को साबित करते कुछ दस्तावेज सामने आ गए। ये दस्तावेज उन्नीस सौ सैंतालीस यानी आज़ादी के समय के हैं, जिनमें अंग्रेजों द्वारा पंडित जवाहरलाल नेहरू को सत्ता हस्तांतरण के तौर पर sengol सौंपे जाने का जिक्र है। जी न्यूज को मिले इस दस्तावेज से खुलासा होता है कि sengol सत्ता हस्तांतरण का प्रतीक था।
It took us about uh, a month of time to do it. It is made of uh, silver and gold plated. I was uh, fourteen years at the time, and uh, I knew little things.
Sengol पर विवाद बढ़ा तो अमित शाह का बयान भी सामने आया। गृह मंत्री शाह ने कांग्रेस पर आरोप लगाते हुए पूछा कि कांग्रेस पार्टी भारतीय परंपराओं और संस्कृति से इतनी नफरत क्यों करती है। भारतीय की स्वतंत्रता के प्रतीक के रूप में तमिलनाडु के एक पवित्र शैव मठ द्वारा पंडित नेहरू को पवित्र सेंगोल दिया गया था, लेकिन इसे चलने की छड़ी के रूप में एक संग्रहालय में भेज दिया गया। साफ है कि पहले नए संसद भवन के उद्घाटन और अब सेंगोल पर सियासत गर्म है। देखना होगा कि ऐतिहासिक सेंगोल के महत्व और इसकी प्रमाणिकता के सबूत सामने आने के बाद ये पूरा विवाद खत्म होता है या नहीं। Bureau report, Zee Media.
तो आपको बताते हैं कि दरअसल खबर क्या है। संसद भवन के उद्घाटन विवाद में सेंगोल कनेक्शन अब जुड़ गया है। सरकार ने शॉर्ट फिल्म दरअसल एक जारी की है और इस शॉर्ट फिल्म में सेंगोल का महत्व बताया गया है। फिल्म में उन्नीस सौ सैंतालीस की नेहरू की कहानी दिखाई गई है। सेंगोल को सत्ता हस्तांतरण का प्रतीक इस फिल्म में बताया गया है सरकारी फिल्म पर, लेकिन कांग्रेस को आपत्ति है। कांग्रेस ने हमला बोला है। व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी की झूठी कहानी इस फिल्म को बताया कांग्रेस ने। झूठी कहानी से नई संसद की जा रही स्थापित, ये कांग्रेस कह रही है। बीजेपी आर एस एस के दावे ज्यादा हैं और तथ्य कम है, ये कांग्रेस का मानना है। उन्नीस सौ सैंतालीस की कहानी फर्जी है, सरकार इसका सबूत दे, ये अब कांग्रेस मांग कर रही है। गृहमंत्री अमित शाह का कांग्रेस पर पलटवार भी हुआ है। भारत की संस्कृति से इतनी नफरत क्यों है, अमित शाह ने यह सवाल पूछा है कांग्रेस से।